गुरु रूपी प्यारी साध संगत जी, प्यार और सत्कार से कहना Dhan nirankar ji. साध संगत जी, शहनशाह जी ने sampuran avtar vani द्वारा हमें समझाया है, भाणा मन्ने निरंकार दा, सतगुर ते विश्वास करे, कहे अवतार सदा होए सुखिया, देवलोक विच वास करे। सतगुरु पर विश्वास करने का अर्थ है इनकी शिक्षाओं को मानना। कई बार गुरसिख कोई बात कहता है जो सतगुरु के आदेश अनुसार नहीं है और हम सोचते हैं इसमें भी निरंकार बोल रहा है, तो हमने चेतन रहना है। शहंशाह जी कहते हैं गुरसिख का हर बोल पवित्र है अगर वह सतगुरु की बात कहता है। यह जरूर है कि अगर कोई, अगर गुरसिख या दुनिया का कोई भी इंसान हमारे साथ ऐसा व्यवहार करता है जो हमें पसंद नहीं आता, फिर भी हम उस व्यवहार को निरंकार की इच्छा मानकर उससे भी प्यार कर सकते हैं अगर सतगुरु पर विश्वास है तो। सतगुरु बाबा हरदेव सिंह जी महाराज ने अपने विचारों में फरमाया था, कई बार भुलेखे डालने वाले हमारे करीबी होते हैं, हमारे आसपास होते हैं, हमने चेतन रहना है। वह खुद तो संगत में आते रहते हैं, किंतु हमारा विश्वास डुलायमान कर देते हैं। विश्वास की कुछ ए, कुछ बातें हमें परिवार में ही देखने को मिली कि कैसे निरंकार का भाना मानना और सतगुरु पर विश्वास का तालमेल बिठाया जाए। इसका एक उदाहरण बाबा गुरबचन सिंह जी महाराज के समय की बात है। पंजाब में बहन बेला खुराना जी के घर में परम पूज्य राजकवि जी की हजूरी में संगत हो रही थी। किसी ने आकर इनके पिताजी से कहा, आपको पुलिस पकड़ने आ रही है, आप इधर उधर हो जाओ। उन्होंने बताया कि कहते हैं कि मन में सवाल ये पैदा हुआ कि संगत छोड़कर जाया जाए या नहीं। अगले ही पल ध्यान आया कि मैं तो बेकसूर हूँ, संगत छोड़कर नहीं जाऊँगा, बाद में जो होगा देखा जाएगा। कहते हैं कि मेरे पिताजी संगत में ही बैठे रहे। संगत समाप्ति पर जब कार्रवाई की गई और जो रिजल्ट सामने आया कि अगर उस समय संगत छोड़कर चले जाते तो कोई भी उन्हें बेकसूर साबित नहीं कर सकता था। सतगुरु पर विश्वास करके संगत में बैठे रहे तो अपने आप ही सब कुछ ठीक हो गया। ऐसा ही एक और उदाहरण कहते हैं कि जब पंजाब में इनके पिताजी का सिनेमा घर जो कि कच्चा था, सतगुरु बाबा गुरबचन सिंह जी महाराज ने पक्का बनने का आशीर्वाद दिया, किंतु सिनेमा हॉल चलाने में और उसे पक्का बनाने में कुछ अड़चने आती हुई महसूस हुई। सबने कहा कि इस सिनेमा हॉल को बंद कर दो, किंतु ये बहन कहती है, मेरे पिताजी को पूर्ण विश्वास था कि सतगुरु का आशीर्वाद है तो यह अवश्य चलेगा। निरंकार की तरफ से जो भी अवसर आया उसको सहज रूप में लेते हुए विश्वास रखा तो धीरे धीरे सब कुछ ठीक होता चला गया। विश्वास ही इंसान है, विश्वास ही भगवान है। महात्मा कहते हैं, जिसका स्वामी समर्थ हो उसे कोई मार नहीं सकता। निरंकार पर जिसका विश्वास दृढ़ होता है उसका कोई कुछ भी नहीं बिगाड़ सकता। कहने का भाव, जब तक पूर्ण सतगुरु नहीं मिलता, विश्वास चाहे पूर्ण हो, मंजिल नहीं मिलती। पूर्ण सतगुरु मिलने के बाद मंजिल पर टिके रहने के लिए विश्वास का होना बहुत ज़रूरी है। विश्वास के लिए ही तो भगत अरदास करते हैं, मेरा डोले ना इतबार, बख्शो श्रद्धा भक्ति प्यार, करा मैं संता दा सत्कार। इसके बहुत लाभ हैं। कहते हैं कि मेरे साथ कोई धोखा नहीं कर सकता क्योंकि मैंने विश्वास ना डोलने की अरदास की है। कोई हमारे साथ धोखा ना करे, उसके लिए खुद का विश्वास होना जरूरी है। वह भी अरदास के कारण हो, हो पाता है। निरंकार के साथ तोड़ निभाने के लिए यह अरदास भी जरूरी है। अब शबरी का ही उदाहरण लेते हैं। उसके पास चाहे संसारिक सुखों की कमी थी, लेकिन उसका विश्वास अपने भगवान राम पर था। मुझे मेरे मतंग ऋषि ने कहा है, भगवान राम तेरी कुटिया में आएंगे। तो उसको, शबरी को विश्वास था कि भगवान राम जरूर आएंगे। वो जिधर भी कोई कहता था कि इस तरफ से भगवान राम आएंगे, वो बहन उधर से ही इंतजार करने लग जाती, उधर से ही साफ सफाई करने लग जाती। वो एक बार भी ये नहीं कहते, कहती कि नहीं इधर से नहीं इधर से आएंगे। जिधर से भी कोई कह देता उधर ही ध्यान देने लग जाती, क्योंकि उसे पूर्ण विश्वास था कि जो मतंग ऋषि ने मुझे वचन दिया है वह एक दिन अवश्य पूरा होगा। और हुआ भी ऐसे ही। उनका विश्वास पक्का था तो भगवान राम आए उनकी कुटिया में। कहते हैं कि भगवान राम का वनवास में जाने का, वनों में जाने का और कोई काम नहीं था, वो सिर्फ सिर्फ शबरी का उद्धार करने के लिए ही आए थे। वो मतंग ऋषि के वचन को पूरा करने के लिए ही आए थे। हमारा भी ऐसा दृढ़ विश्वास गुरु निरंकार परमात्मा पर हो जाए। इसी तरह कहते हैं, संत राबिया एक बार बीमार हो गई। उसी समय ज्ञान की तलाश में सूफिया नाम का एक भगत उनके दर्शन करने आए। राबिया की दशा देखकर उन्हें बड़ा दुख हुआ। उन्होंने राबिया से कहा, आप प्रार्थना करो प्रभु से, इस निरंकार से कि यह बीमारी दूर दूर कर दें। इस पर राबिया ने हंसकर कहा, तुम इस बात को नहीं जानते कि बीमारी किसकी मर्जी से और किसके इशारे से हुई है। क्या इस बीमारी में मेरे प्रभु का हाथ नहीं है? अगर यह उनकी इच्छा है तो इनकी इच्छा के विरुद्ध मैं प्रार्थना क्यों करूं? मेरे प्रभु के सारे काम अच्छाई और भलाई के लिए हुआ करते हैं। यह उत्तर सुनकर सूफिया शांत हो गया, लेकिन फिर कुछ देर बाद कहने लगा कि आपको खाने के लिए किसी चीज़ की आवश्यकता हो तो बताओ। राबिया ने उत्तर दिया, मेरे लिए जो भी ठीक होगा वह बिना मांगे मेरे पास आ जाएगा, क्योंकि प्रभु ने मुझे बताया है कि जब तक तेरी ज़िंदगी है तब तक शरीर का एक एक रोम इस सच्चाई को स्पष्ट करता है कि तुझे ज़रूरत के अनुसार खाने को ठीक समय पर मिलेगा। राबिया का ऐसा दृढ़ विश्वास था खुदा पर। इसी तरह हमारा भी ऐसा ही विश्वास इस सतगुरु निरंकार के आगे होना चाहिए। ये सतगुरु जो भी करता है हमारे भले के लिए करता है। हम एकमिक हो जाएं, हम पूर्ण रूप से समर्पित हो जाएं। हे देव, समर्पित कर पाऊं हर श्वास तुम्हारे चरणों में, दृढ़ से दृढ़तर होता जाए विश्वास तुम्हारे चरणों में। इतनी शक्ति हमें देना दाता, मन का विश्वास कमजोर होना। हम चले नेक रास्ते पर, हमसे भूल कर भी कोई भूल होना। ऐसे ही बहन सविता शर्मा जी अपने विचारों में हमें बता रहे थे, कहते हैं कि दासी हर समय बीमार रहती थी। जब कभी दासी अपने पति श्री महात्मा श्री इंद्रजीत शर्मा जी से कहती, एक बार बाबा जी के पास चलते हैं और बाबा जी से कहते हैं हमारे ऊपर कृपा करो, मगर हर बार मेरे पति शर्मा जी यही कहते कि आप ही तो कहती हो कि सतगुरु अंतर्यामी है, ये सब कुछ जानता है, इनके पास तो तब जाएं जब कोई खुशी आए और गुरु के पास तो हंसता हुआ चेहरा लेकर जाएं। उसके कुछ समय की बात है, ये बहन कहती है कि महात्मा चन्नी फरीदाबादी जी कुवैत वाले हमारे घर आए, हमने उनको भोजन करने के लिए बुलाया। खाना खाकर चन्नी जी जब जाने लगे तो कहने लगे, शर्मा जी आपके घर तो बस अल्लाह ही अल्लाह है, निरंकार ही निरंकार है, आप किसी बच्चे को बाहर क्यों नहीं भेज देते। शर्मा जी ने कहा, पासपोर्ट बनाने के लिए पैसे नहीं हैं। तब तक तब एक पासपोर्ट बनाने के लिए तीन सौ रुपये लगते थे।
उन्होंने नौ सौ रुपये देते हुए कहा, इसे लेने से इनकार मत करना, और कहा कि पासपोर्ट बनाओ, बनवाओ। अब यकीन मानिए, तीनों बच्चे दूर देशों में सेट हो गए हैं और घर के हालात धीरे धीरे बदलने लगे। बात यह नहीं कि उन्होंने पैसे दिए, बात यह है कि महापुरुषों की बात पर विश्वास आ जाए। और उन्होंने तो पहले ही कह दिया था कि आपके पास तो निरंकार ही निरंकार है, अल्लाह ही अल्लाह है, ये खुदा परमात्मा तो आपके साथ है। कहते हैं कि मैंने बड़े बेटे विवेक से कहा, आपका कारोबार ठीक नहीं तो परमात्मा के आगे अरदास करो, सब ठीक हो जाए। आगे बेटे विवेक ने कहा, सब इसकी मर्जी से हो रहा है, मैं इसको आदेश करूं कि ऐसा हो जाए। यकीन मानिए, जब बच्चे ऐसी बातें करते हैं तो दिल से अरदास निकलती है कि हमारा भी ऐसा विश्वास इस सतगुरु निरंकार पर हो जाए कि जो परमात्मा करता है सब ठीक है, इसके सारे काम पूर्ण हैं, कहीं ना कहीं हमारे में ही अधूरापन रहता है। कहते हैं साध संगत जी, इसी तरह कहते हैं कि जो संत महात्मा आशीर्वाद दे देते हैं वो पूर्ण हो जाते हैं, क्योंकि संतों महात्माओं ने इतना सेवा सिमरन सत्संग किया होता है, इतना गुरु के वचन को मानते हैं, किसी बात में भी किंतु परंतु नहीं करते, तो ये सतगुरु निरंकार के मन में बस जाते हैं। जब ये मन में बस जाते हैं तो सतगुरु को भा जाते हैं, बहुत अच्छे लगते हैं, तो सतगुरु इनकी कोई भी बात कभी भी मोड़ता नहीं है। जो भी आशीर्वाद दे देते हैं सतगुरु निरंकार उस भगत की कही हुई बात को पूर्ण कर देते हैं। अभी तो sampuran avtar vani में कहा है, सारी दुनिया वश विच तेरे, तू भगतां दे वश करतार। सारी दुनिया को इसने सतगुरु निरंकार ने वश में किया हुआ है, लेकिन ये खुद भगतों के वश में हो जाता है, क्योंकि भगत जो होते हैं अपने प्यार से इसके सतगुरु निरंकार के दिल में अपनी जगह बना लेते हैं। ऐसे ही कहते हैं, एक बार सतगुरु बाबा हरदेव सिंह जी महाराज ने कई घरों में चरण डालने के लिए जाना था और सतगुरु बाबा जी के पास इतना समय नहीं था। जो लिस्ट बनी हुई थी वो दस महापुरुषों के घरों की बनी हुई थी कि दस महापुरुषों के घरों में चरण डालने जाना है। तो जिन जो महात्माओं ने ये लिस्ट तैयार की, उन्होंने बाबा जी को लिस्ट दिखाई। कहते कि बाबा जी, इन इन महात्माओं ने कहा है चरण डालने के लिए, आप जी अब आशीर्वाद दो कि कैसे करना है, इतना समय भी नहीं है, आगे भी प्रचार टूर पर जाना है। तो सतगुरु बाबा जी ने कहा, नौ महापुरुषों के घर चले जाएंगे। बीच में से एक महापुरुष का नाम जो था वो कट कट करवा दिया। कहने लगे कि इस महात्मा के घर फिर कभी चले जाएंगे। कहते कि ये महात्मा जो है ये गुस्सा नहीं करेंगे, ये बुरा नहीं मानेंगे। इतना सतगुरु को अपने भक्तों पर नाज होता है कि ये गुस्सा नहीं करेंगे, ये बुरा नहीं मानेंगे।
सतगुरु के मन में वो बसे होते हैं, इसलिए सतगुरु पर को उन पर इतना विश्वास होता है कि अगर इनके घर नहीं भी जाएंगे तो इनके ऊपर हमारा हक है, इनको अगर इनके घर नहीं भी जाएंगे तब भी ये खुश रहेंगे। लेकिन जिनका सतगुरु को पता होता है कि कभी ये इस दर से छूट ना जाएं, कभी ये टूट ना जाएं, कभी इनका विश्वास अपूर्ण ना हो जाए, कभी इनका विश्वास टूट ना जाए, इसलिए सतगुरु उनकी हर बात को पूरा करते चले जाते हैं। ऐसे ही एक बार बाबा गुरबचन सिंह जी महाराज के पास कोई महात्मा दर्शन करने के लिए आए तो कहते हैं कि बाबा गुरबचन सिंह जी महाराज के पास के एल जौहर जी रुकते थे। वो शनिवार को रुकते थे और सोमवार को अपने घर आते थे। शनिवार शाम को वो बाबा गुरबचन सिंह जी महाराज के पास चले जाते थे और शनिवार की रात को भी वहीं रुकते थे और रविवार की रात को भी वहीं रुकते थे, लेकिन सोमवार की सुबह को वो अपनी ड्यूटी पर आ जाते थे। तो कहते हैं कि एक बार एक महात्मा बाबा गुरबचन सिंह जी महाराज से मिलने आ गए। तो बाबा गुरबचन सिंह जी महाराज ने महात्मा के एल जौहर जी से कहा कि आप बाहर आप बाहर जाकर सो जाना और ये महात्मा इस बेड पर सो जाएंगे। जब वो महात्मा वहाँ से चले गए तो महात्मा के एल जौहर जी ने बाबा गुरबचन सिंह जी महाराज से पूछा कि आप तो मुझे इतना प्यार करते हैं, आपने मुझे ऐसा क्यों बोला कि आप बाहर सो जाना और ये महात्मा यहीं मेरे पास बेड पे ही सो जाएंगे। तो आगे से बाबा गुरबचन सिंह जी महाराज कहते हैं कि आप तो मेरे अपने हो, आप तो मेरे प्यारे हो, मुझे पता था कि आप बुरा नहीं मानोगे, लेकिन वो जो प्यार लेने के लिए इतनी दूर से यहाँ आए हैं, अगर उनको ये प्यार ना मिलता तो वो शायद दोबारा ना आते। इस तरह सतगुरु कितना हर एक का ध्यान रखते हैं और किस तरह सतगुरु को अपने भक्तों पर कितना नाज होता है, कितना मान होता है, कितना प्यार होता है। इसी तरह हम भी सतगुरु पर अपना दृढ़ विश्वास बनाकर सतगुरु के दिल में अपनी जगह बनाएं। कहते हैं sampuran hardev vani में भी शब्द है, जिस गुरसिख ने गुरु के दिल में अपनी जगह बनाई है, कहे हरदेव गुरु भक्ति की कला उसी को आई है। जिसने गुरु के दिल में अपनी जगह बना ली है उसे ही पता है कि गुरु भक्ति क्या होती है। सच्चे पातशाह हम पर भी मेहर करना, हमें भी ऐसा ही बनाना जैसा आप जी चाहते हो। संगत जी, अगर शब्द ये विचार करते हुए कोई गलती हो गई हो, कोई त्रुटि हो गई हो तो दासी को क्षमा करना और आगे के लिए सुमत बख्शना। दासी सिमरन कराएगी, सभी मिलकर सिमरन में साथ दे जी।
तू ही निरंकार मैं तेरी शरण हाँ, मैनू बख्श लो। तू ही निरंकार मैं तेरी शरण हाँ, मैनू बख्श लो। तू ही निरंकार मैं तेरी शरण हाँ, मैनू बख्श लो। बोलिए Satguru mata Sudiksha Savinder Hardev ji maharaj की जय। निरंकारी राजमाता गुरुबचन अवतार की जय। साध संगत जी प्यार से कहना Dhan nirankar ji.